डॉलर मुल्की तारीख की नई बलंतरीन सता पर पहांच गया है इंटरि बैंक में डॉलर श्यार पैसे महिंगा होकर 174 रुपे की बलंतरीन सता पर बंध हुआ ओपन मार्केत में डॉलर 10 पैसे महिंगा होकर 176.30 रुपे का हो चुका है सोना खरीदने वालों के लिए बोली खबर है मरुपर में सोना की किमत में मुसलसल अजाफा हो रहा है और फी तोला कीमत में 1,400 रुपे का नुमाया अजाफा किया गया जिसके बाद नई कीमत 1,25,600 रुपे तक जा पहुंची है पीडीcida में के जेर इत्वाम एत्वार को मुल्तान के huस bets अगाही चौक में बडा पावर पीडीएम का हकोमत के خلاfเกथर शहर शहर इत्जाज जारी एत्वार को मुल्तान के हुसेन अगाही चौक पर दमा दम मसक लंदर होगा साबिक लीगी एमे ने शेख तारिक रिशीद को एतजाज के लिए कौर्डिनेटर मुकरर कर दिया गया सीटी सदर मुस्लिम लीग नून राना शाहिद अलहसन कहते हैं कि शेहरी एतजाज के लिए बड़ी तादाद में हुसैन अगाही का रुख करेंगे जहां पर तारिखी एतजाज होगा लीगी कारकुनों का कहना था किहना था कि महंगाई पर अवाम सरापा एतजाज है पीडियम काईदीन की क्यादत में इस नाएहल हकूमत से अवाम की जान चुड़ाएंगे मुस्लिम लिग नून ने अपने हर टिकट होल्डर को दो सो कारकुनान के हमरा एतजाज में शिरकत की हिदायत कर दी है एतजाजी मظاہरे में पीडियम के काईदीन खिताब करेंगे कैमरामन हारून अली के साथ जुनेद अन्वर मुलताण सस्ति चीनी की फ्राहमे के लिए असल इंत्जाम एक अहसे झाधन सस्ति चीनी की फ्राहमे के लिए मुबाल युनिट्स काईम के जाएंगे जो कि शहर की दस मकमाग पर मुबाल पॉइंट्स پर 9 रुपे फी कीलो चीनी फारोख की जाएगी दिप्टी कमिश्टर म lived on आमर करीम खान की हिदाद पर सस्तिषी चीनी की फिराहमे के लिए मोبाल पॉइंट साइं करने का फैसला किया गया आपकी policy के मताबग और डी सी बुलताई आमिर करीम खान कीड़ दायत पर मुलतान में डिफरेंट जगों पर जो दुकाने हैं, गलियों में, में रोड्स पर, वहां पर हमारी चीनी परवाइटेड हैं, अगर कहीं पर किसी डिटेलर को चीनी नहीं पहुंच रही तो वो घला मंडी से जो हमारे होल चल दे रहे हैं, जो हमारे डियो डिस्ट्रिस हैं, उन से राप्ता करके और अपनी चीनी का फोटा जो है वो ले सकते हैं, जो हमचे ह्कूमत पंजाब, मुलतान के बासी खेर मयारी दूद पीने से बच गए, पंजाब फूर अथार्टी इने एक्शन, डेरी सेफटी टीम का हभीव एक्षार को लूनी, अलतमश रूट पर, म कलेक्शन सेंटर पर शापा, 2000 लीटर मिलावरी दूद तलफ कर दिया गया है, जब भी डीजी फूर अथार्टी का कहना था, कि लेक्टिव सकैन टेस्ट के दौरान दूद में पानी और डिटरेजिंस की मिलावत पाई गई है, मियावाली में पैट्रल डूलर भी जी कहते हैं, एक पैट्रॉल पंपर पचीस से तीस लोग काम करते हैं, महंगाई की वज़ा से अखरजात पूरे करना मुश्किल हो गया है, तीन साल कबल हकूमत ने पैट्रॉल डिलर की कमिशन में इजाफे का वादा किया था, जो ताहाल पूरा नहीं किया गया, हम तो पैट्रॉल डिलर एस्यूसेशन के मरकजी मिंबर ताहिर सुल्तान खानवत खैल का कहना था, कि पैट्रॉल यह वजीर से मतादत बार मुलाकाते की, लेकिन वो तर्खाते रहे, 80 रुपए लीटर पर कमिशन 2 पीसद था, अब कीमत 138 रुपए है, जबकि कमिशन वो ही है, यह तरह मुलक में महिंगाई की लेर आ गई है, इस तरह हमारे पैट्रॉल पाम मारकान भी का गोदर बदर मुख़र हो गया है, क्योंकर जो हमारे पैट्रॉल पाम डीजर के मारजन था, 80 रुपए पर लीटर पर भी वही था, अब यह 138 पर भी मारजन है, तो इसलिए हमने पहले हमारे पाकिस्तान की यूनिन के लोगों ने पेटरोलियो मिलिस्टर से भी मुलाकातें किये हैं लेकर उन्होंने कोई अभी तक वादा पूरा नहीं पेटरोल पॉंप एस्योसेशन ने कमिशन ना बढ़ाने पर पॉंप बंद करके धरना देने का इलान कर दिया कैमरमेन शिराज अग्बाल के साथ अखतर मजास मियावाली राजनपूर अंडरून शहर में मापको का बिजली चोरों के खिलाफ प्रिक्टाउं मुफलिफ कारवाईयों में बिजली के कनेक्शन मुनके तारी भी कब्से में ले ली गए है राजनपूर में बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन के तौरान मापको सर्वलनस टीम रिकावरी और ऑपरेशनल टीम भी मौजूद थी इस मौके पर एक्सिजन मापको फयास तो सेन्खोकर का कहना था कि बिजली चोरों से कोई रयात नहीं बढ़ती जाएगी तासा तरीन कारवाईयों में गेरकारूनी तोर पर बिजली इस्तेमाल करने वाले एक शक्स को किरफ़तार किया कर एक भी आपको बताएं मुल्तानियों के लिए खत्रे की एक और घंटी बच गई है सरकार तकी कातिदार ने मुल्तान का पानी पंजाब में सबसे ज़्यादा आलूदा करार दे दिया है जनूबी पंजाब का दिल मुल्तान खत्रे में पाकिस्तान कॉंसल आफ रिसर्च ऑन वाटर रिसोर्स की दिल देला देने वाली रिपोर्ट साल 2021 की सलाना रिपोर्ट के मताबिक शहर का 94 फिस्त पानी अलूदा हो चुका है पाकिस्तान में अलूदा पानी के लिहाद से मुल्तान का दूसरा जबके पंजाम में पहला नंबर है अलूदा पानी के हवाले से नई रिपोर्ट को सरकारी दारे भी मानते हैं रिपोर्ट के मताबिक शहरे उलिया के पानी में अर्षैनी की मिगदा 63 फिससे ज्यादा रिकार्ट की गई है गुजिश्ता पांस सालों के दुरान पानी की अलूदगी में मजीद 10 फिससद इजाफा हुआ है डिप्टी डिरेक्टर मौलियात का कहना था शहर में वासा और मेट्रो प्लूटन कार्प्रेशन को वाटर फिल्टरेशन प्रनाट्स के हवाले से मजीद बेतर काम करना होगा ताके लोगों को साफ पानी मिल सके वाटर कॉल्टी रिपोर्ट के मताबिक जनुवी पंजाब के दूसरे बड़े शहर भावलपूर का पानी भी 76 पीसद आलूदा हो चुका है गोहर रह्मान मुल्तान शहर अलिया के मरकजी शहराहों पर खाली प्लाट कच्रा कुंडी में तबदील तेली गेर शाहिन मार्कीट पीरांगाब रोड समयत कई लाके कच्रा कुंडी में तबदील शहरी परिशान हो गया यहां से सफाई करते हैं अध्यण में खाली तेलाट है पार समयत पूरा लगा तौफ वंड़ा हो गया शहर मरकज है, हार बंदे नहीं यहाद गुदरने है और यहाद देख रहे हैं यहाद बच्चों के गुदरने की भी जग़ा है लेकिन आप यहाद खड़े नहीं हो सकते इसकी पहला से, आने जाने में बड़ी परिशानी है शहर अलिया के बास्ट्यूनि निजामे से कच्रा कुणिया खतम करने का मुतालबा किया है कैमरमें राना बिलाल के साथ बिलाल याजी मुल्तान उधर पियेश मुल्तान की शहर को खुबसूरत बनाने के दावे धरे के धरे रह गए घंटागर के बंद गड़ियाल की जगा खुबसूरत बनाने का बादा तक वफा ना हो सका वक्त तो बदला लेकिन शहर अलिया का दिल चोक घंटागर की बंद घड़ियों का मामला हल ना हो सका पाक सेंड हार्टी कल्चर अथार्टी मुलतान की शारहों को खुबसूरत बनाने की लिए बलंदो बांक दावे महद दिखावे तक महदूद रहे इंतजामिया की जानिव से बंगड़ियों की जगा खुबसूरत स्ट्रेक्चर बनाने का ऐलान किया गया था शेरियों का कैना तक एक अरसा गुजरने के बाद भी बंगड़ियों की जगा खुबसूरत स्ट्रेक्चर ना बनाया गया जबके दरबार हज़र शारुक ने आलम के सामने बंगड़ियाल नाखुशगवार मनजर पेश कर रहा है बंगड़ियों की जगा खुबसूरत स्ट्रेक्चर बनाने का मतालबा किया है कमरेमेंट वसीम रियाज के साथ अली रियाज मुल्तान वज़र रियाला पंजाब सरदार उस्मान बुज़ार की हिदायत पर कमिशनर रिरागाजद खान सारासलम ने वावा का दारा किया है दारा के दारान स्कीम का तफ्सीली जायजा भी लिया उन्हें प्राइस चेकिंग के साथ अस्पतार रासर रिकॉर्ड सेंटर और दजजल गर्दाहुरी के मौामलात को भी देखा है जबकि उनका कहना था इस मौके पर के मिठे वाली बोटर स्प्लाइ स्कीम को 30 जून तक मुकमल किया जाएगा कमिशनर ने मौनल आर इच सी वावा की नई अमारत और शिल की तामराती काम के मौएने के साथ करोना वैक्सिनेशन देंगी काउंटर का भी वज़ट किया जनूबी पंजाब के बलदे आती नुमाइदों के लिए अच्छी खबर 2019 का बलदे आती एक मौतल करके 2013 का एक बहाल कर दिया गया है मुस्लिम लीक नून को बड़ा जटका तमन लगारी से मुस्लिम लीक नून का सफाया हो चुका लगारी ग्रूप की 44 साथ यूनी नून लीक छोड़कर पी टी आई में शमूलियत अक्तियार कर ली है आगे बड़े आपको बताएं रहीम जार खान में पल दड़ी सांगी के खरीब जलसा आम वसे बित्धाद जारी है रहिनमा वसे बित्धाद सरदार हसन खान ने आसी शुरका से ख़िताब कर रहे हैं आपको भी दिखाते है फिरा में जिर्ण मेरे ते एकिते जिरी मेरे सिर्धे दस्ता रखिये मैं ही दा मतलब भी जाण दा और मैं ही दा करगता करण भी जाण दा ए आज ए जलसा के रही आज ए फिक तहरीक ना आगाव सीगे आज तेडी तू अपने याँ डैरी अज नोट करके नो कि आज ये ओ तहरीक शुरू था ये जड़ी अपने मकसंद पूरे करते वांचे खतम थी से उनको दुनिया दि कोई रुकावट नी रोप सकती अज़रे पिसे मेरे ब्रया बेटियो मैं अधार तुसा सुनो ना सुनते हो एक कुह अगूग नी मिल दे जागा ना कुह अगूग मिल दे पता लगे तुसा जागते पहो हाथ करे करो वसाई मित्यार जबार जल खान यादी हिलाबद ये चरता सूरे हसन खान ये चरता सूरे हसन खान के उमेद के गे रहे हसन खान हम तुम्हारे साथ थे यहां एक बात हो रही थी कि पखतूनों को शनाफ आसे वज़रदारी ने दी यह खाम ख्याली है पखतून वो कौम है जो अपना हक और अपनी शनाफ चीद के ले दिये मैं आज अपने रब को गवाब बना के कहता हो कि जिस तरह पखतूनों ने अपना हक चीद के पखतून खा बना इसी तरह आपकी मदल से इन्शाला ताला यह सराइकिस्टार बंच के रहेगा बताएं सामरी रिवास्टी बहाबलपूर में सरसाधिक मौम्मद खान पंच्रिम की जिन्दगी पर किताब की रुनमाई की तक्रीब हुई है इस मौके पर वोईशनासर डॉक्टर अथरमेभू का कहना था कि सामरी रिवास्टी की बुनिया थी सरसाधिक मौम्मद खान अबासी लिरखीन को परवान चुड़ाना हमारी समधारी है बहाबलपूर में सरसाधिक खान अबासी दे फिफ्ट चेर के जिरे इतमाम सरसाधिक खान अबासी फिफ्ट के उपर डॉक्टर शाहिद असन रिजबी साब की मुरत्ब करदा किताब जो मजामीन का मजमूआ है हायात और खिदमात उसकी तक्रीब रूनमाई हुई तमाम मौजजजीन शहर मौजजजीन बहावलपूर डिविजिन जो के कदीमी रियासत बहावलपूर पर मुच्तमिल है आज यहां मौजूद थे कुछ मुकररीन ने भी खिराज तहसीन पेश किया नवाब साब की खिदमात को उन मजामीन के तथकिरे के साथ और मैं समझता हूँ के सरसाधिक खान दफिफ चेर इस सिल्सले को जारी रखेगी यह पहली किताब चेर के जिरसाया पब्लिश हुई है मजीद तेखीकी मकाले कुत्ब डॉक्यूमेंटरी जो हैं इनके प्लैन में हैं और मैं शाहिद असन रिजवी साब को मुबारक बात देता हूँ कि उनको यह सादत मिली कि उन्हों ने यह पहली किताब इस प्लैटफॉम से प्लैटफॉम से बूलिटन में आके पड़ें आपको बताएं कमिश्टर डॉक्टर इशाद एहमत की जिरसादारत मलतान पब्लिक स्कूल के बूर्ट ऑफ कवरनर्स का इशलास असासा की कारकरदगी जांचने के लिए सक्ट मॉनिटरिंग लागू करने का फैसला कर लिया गया है असासा को अधारी की बेहतरी के लिए वज़ी दिल्जमी से काम करने की हिदाद भी कर दे गई जबकि तनखाहों में अजापा और दीगर मौमलाफ पर वज़ी कमेटी के रमाक्स तलब कर लिए गया बहावन लगर में साइंसी मौडल्स की नुमाईश का है तमाम किया गया अक्टिविटी बेस लेरिनिंग के सलस्ने में क्लास जोहारम के बच्चों ने साइंसी मौडल्स बनाकर नुमाईश के लिए पेश किये है उनको कहिना था कि ऐसी एक्टिविटी इस तलबा को मजीद निखारती है डिप्टी सेक्टरी एजुकेशन खाज़जा मसरुल्हक का जौनियर मौडल्स स्कूल मौल्स का दौरा साइंस लैब का दौरा भी किया तालिबात के मौडल्स से खे मसरुल्हक का कहिना था कि तारीव भी की उदर जांपूर में पहला फाकीरबख slibt life cricket tournament का बेबरा 11 cricket ने बदर 11 cricket को शिकस्ते कर पता अपने नाम कर ली है जब कि पहले फाकीरबख sl найти taught生मय के फानल मैसमें बदर 11 cricket club ने पहले खेलते हुए मकररणा आर अवर में 622 नका टाकर दिया जिसको बबर 11 प्रिकिट क्लब ने छटे ओवर में मुकमल करके जीत हासिल कर लिए नासिन रवारती हरीफ पाकिस्तान और भारत सौब वेस अक्तूबर को T20 वोल्ल कप में टकराएंगे पाकिस्तान और भारत जब भी मैदान में उतरें पाकिस्तान इस बात पर उमीद है कि इस बार नतीजा माज़े के अदादो शुमार और तारीख के वरक्स ही निकलेगा T20 वर्ल कप में रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत एक बार फिर 15 आजमाई के लिए तयार हैं दोनों टीमों के दर्मियान हाई बोल्टेज टाक रा इतवार को हुए तर बरस में दोनों टीमों के दर्मियान 199 मैचिस खेले गए जिनमें ग्रीन शर्ट का पलड़ा भारी रहा कौमी टीम ने 86 मैच जीते, 71 में शिकर्स हुई जबके 42 मुकाबले ड्रॉ हुए टीटी मुकाबलों में पाकिस्तान और भारत आड़ बार आमने सामने, ICC वर्ट कप ने पाकिस्तान का ट्रैक रेकॉर्ड नाकिस तहा, 12 मुकाबलों में ग्रीन शर्ट एक भी मैच जीतना सके 50 ओवर के वर्ट कप में 7 और टीटी में भारती टीम ने 5 मैच जीते